नमस्कार, मैं हूं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं S P N nine news. J N U में भगवा झंडे लगे और उसको हटा भी दिए गए। पूरा मामला क्या है, आइए आपको सिलसिलेवार तरीके से समझाते हैं। शुक्रवार सुबह दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय यानी jnu campus के बाहर भगवा झंडे और bhagwa jnu के पोस्टर लगे मिले। सूचना मिलते ही पहुंची पुलिस ने आनन फानन में झंडे उतरवा दिए। पुलिस का कहना है कि झंडे लगा लगाने वालों की तलाश जारी है। आपको ये भी बताते चले कि ये पूरा मामला क्या है। ये झंडे और पोस्टर jnu के बाहर वाले रोड और मुख्य गेट पर जो है लगाए गए। उसके बाद से जो है संगठन का नाम भी सामने आ गया। आ, लिखा है, रविवार को रामनवमी के दिन वामपंथी छात्र संगठन और अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद यानी ए बी वी पी के छात्रों के बीच हिंसा हुई थी। इसमें कई छात्र घायल हो गए थे। माना यह भी जा रहा है कि इसी हिंसा के जवाब में jnu के बाहर पोस्टर और झंडे लगाए गए हैं। आपको बताते चलें कि hindu sena के उपाध्यक्ष सुरजीत यादव ने कहा है कि jnu में विरोधियों द्वारा लगातार भगवा का अपमान किया जा रहा है। इतना ही नहीं, उन्होंने चेतावनी ये भी दी है कि लोग सुधर जाएं, भगवा का अपना करने की कोशिशें मत करें। हम सबका सम्मान करते हैं, प्रत्येक धर्म और विचार का सम्मान करते हैं, लेकिन जिस तरह से भगवा रंग का अपमान किया जा रहा है उसे hindu sena किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं करेगी। आगे आपको ये भी बताते चलें कि दक्षिणी पश्चिम दिल्ली के डी एस पी ने कहा कि आज सुबह पता चला है कि jnu के पास सड़क और आसपास के इलाकों में कुछ झंडे और बैनर लगाए गए हैं। हाल की घटनाओं को देखते हुए इन्हें तुरंत हटा दिया गया। उचित कानूनी कार्रवाई की जा रही है। आखिर में आपको ये बताते चलें कि रविवार को रामनवमी पर jnu के कावेरी हॉस्टल में नॉनवेज खाना परोसे जाने पर हिंसा हुई थी। लेफ्ट विंग के छात्रों ने आरोप लगाया था कि ए बी वी पी के सदस्यों ने मेस स्टाफ को नॉनवेज परोसने से रोका और छात्रों पर हमला किया था। अब देखना होगा कि आखिर देश में जो माहौल बिगाड़ने का काम चल रहा है, इस पर सरकार क्या कुछ करती है। मोहम्मद आसिफ की report, S P nine news.